मिर्जापुर उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख जिला है भारत की धार्मिक नगरीकाशी से करीब 61 की में की दूरी पर स्थित मिर्जापुर शहर उत्तर प्रदेश का एक बहुत महतुपूर्ण शहर है जो की प्राकृतिक एतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से बहुत जाद अब अगली जगा है चुनार का किला पूरे प्रदेश में प्रसिद्ध है चुनार का किला मिर्जापूर का एक प्रमुख परेटन स्थल है यह एक एतिहासिक किला है यह स्थल धार्मिक महत्व के साथ साथ एतिहासिक रूप से भी काफी लोग प्रिये है यहाँ पर आपको बहुत बड़ा किला देखने के लिए मिलता है अब अगली जगा है अश्टभुज मंदिर यह मंदिर देवी पारवती को समर्पित है जो की माता पारवती जी का ही एक रूप अश्टभुज देवी है यहां की विंध्या श्रिंख लाओं के उपर स्थित यह मंदिर एतिहासिक और धार्मिक दोनों रूपों में ही महत्व रखता है यह मंदिर यहां की पहाडियों के मध्य एक गुफा में देवी अश्टभुज स्थित है अब अगली जगा है काली खोव मंदिर काली खोव मंदर मिर्जापूर का एक प्रसिद्ध मंदर है यह मंदर मिर्जापूर में विंध्याचल पहाड़ियों में स्थित है इस मंदर में आपको गुफा देखने के लिए मिलती है गुफा के अंदर काली माता की मूर्दी के दर्शन करने के लिए मिलते हैं यहां रोज पक्रशामिए रएवन काुछ श्रधाल वू की अक्षी खासी भीड होती हैं। अब अगली जगा है उफ्तिखार का मक्परा 24. खान मुगल सम्राट जहांगीर का एक पदाधिकारी था। यह मक्परा मिर्जापुर के चुनार में स्थित हैं। अब अगली जगा है व्यंधाम जलप्रपात मिर्जापूर शहर में आपधार्मिक स्थलों के अलावा यहां के प्राकृतिक स्थलों की भी सेर कर सकते हैं व्यंधाम जलप्रपात को प्रसिद परेटन स्थलों में गिना जाता है चट्टानों के रास्ते से बहती हुई यह नदी इसकल को एक छोटे जलप्रपात का रूप में बदल देती है अलोपी दरी मिर्जापुर का एक सुन्दर जर्ना है यह जर्ना गने जंगल के अंदर स्थित है यहाँ पर आकर आपको प्राकृतिक द्रिश्य देखने के लिए मिलता है यह जर्ना बरसात के समय पहाड़ियों के बीच से कलकल ध्वनी करते हुए बहता है यहाँ पर आकर बहुत अच्छा लगता है अब अगली जगा है टांडा वाटर फॉल टांडा जल्प्रपात मिर्जापूर का एक सुन्दर जल्प्रपात है यह जल्प्रपात उची चटानों से एक कुंड में गिरता है यह जल्प्रपात बहुत ही सुन्दर लगता है यहाँ पर आप बरसात के समय घूमने के लिए आ सकते हैं अब अगली जगा है शीतला देवी अदलपुरा माशीतला देवी चुनार घाट से लगभग 7 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है तथा बाराणसी से 24 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है माशीतला देवी का मंदिर गंगा नदी के किनारे स्थित है यह शक्ती पीठ मंदिर है यहाँ पर सभी धार्मिक कारे किये जाते हैं जैसे मुंडन करना शादी, विवां करना इत्यादी अब अगली जगा है चुनादरी जर्ना चुनादरी जर्ना मिर्जाप्खुर का एक सुन्दर जर्ना है यह जर्ना लखनिया दरी के पास स्थित है आपको लखनिया दरी से करीब 1-1.5 किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है तब आपको यह जर्ना देखने के लिए मिल जाता है अब अगली जगा है विंधिवासिनी मंदिर माविंधिवासिनी धाम शक्तिपीठ है कहा जाता है कि यहाँ पर देवी सती के शरीर के अंग गिर थे यहाँ पर नवरात्री के समय बहुत जादा भीड रहती है और साथ ही देश भर के श्रधालूओं का ध्यान भी अपनी और आ करशित करता है यह मंदिर सती के प्रसिद शक्तिपीठों में से एक है अब अगली जगा है सिर्सी बांध और सिर्सी जलप्रपात सिर्सी बांध मिर्जापूर का एक सुंदर बांध है सिर्सी बांध मिर्जापूर से करीब 45 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है यह बांध ब मा भंडारी देवी मंदिर मिर्जापुर का एक प्रसिद्ध मंदिर है। यह मंदिर मिर्जापुर जिले के अहरेरा में स्थित है। यह मंदिर पहाड़ी पर बना हुआ है। आप यहाँ पर आकर इस मंदिर को देख सकते हैं। यहाँ पर समराट अशोक का शिलालेक देखने क अब अगली जगा है पिप्री बांद पिप्री बांद मिर्जापूर का एक सुन्दर स्थल है यहाँ पर आपको एक बहुत बड़ा जलाशे देखने के लिए मिलता है यह जलाशे बेलन नदी पर बना हुआ है यहाँ पर आकर आप घूम सकते हैं यहाँ चारों तरफ का अबगली जगा है सीता कुंड मिर्जापूर का एक थार्मिक स्थल है सीता कुंड मिर्जापूर में अश्ट भूजी मंदिर के पास में स्थित है कहा जाता है कि अपने 14 वर्ष के वनवास काल के दौरान भगवान राम और मा सीता यही पर रूके थे यहाँ पर आपको एक छोटा सा कुंड देखने के लिए मिलता है अब अगली जगा है अणगणानद परमंस आश्रम यह उत्तर प्रदेश के मिर्जापूर जिले में चुनार बस स्टैंड से राजगर मार्ग पर चुनार से 18 किमी की दूरी पर स्थित है यह आश्रम बहुत ब लखनिया दरी यह मिर्जापूर के प्रसिद जगा में से एक है यहाँ पर शेलानी लोगों की ज़्यादा भीड रहती है यहाँ पर आपको जंगल, पहाण, नदी और जरने देखने के लिए मिलते हैं लखनिया दरी लतीफपूर में स्थित है यह एक खतरनाक दरी है ज्या से 20 किलो मीटर की दूरी पर अडगणानंद आश्रम मार्ग पर स्थित है सिद्धनात की दरी पर प्राकृतिक रूप से लगभग 100 मीटर की उचाई से पानी गिरता है एक कुंड में इस कुंड से पानी एक नदी में चला जाता है अब अगली जगा है कुटारनात शिव कुटारनात शिव मंदिर मिरजापूर का एक प्रमुख धार्मिक स्थल है यह मंदिर मिरजापूर में सरहरा गाव में स्थित है यह मंदिर बेलन नदी के बीच में बना हुआ है यहाँ पर शिव भगवान जी के दर्शन करने के लिए मिलते हैं अब अग इस घाट के पास में ही बलू आ पत्थर से बनी हुई बहुत ही सुन्दर स्मारक देखने के लिए मिलती है। इन स्मारकों में सुन्दर कारिगरी की गई है। यहाँ पर बहुत सारे मंदिर हैं। अब अगली जगा है। तारकेशवर नाथ मंदिर मिर्जापूर का एक प्रसिद्ध मंदिर है। यह मंदिर भगवान शिव जी को समर्पित है। यह मंदिर प्राचीन है। आप यहाँ पर आकर शिव भगवान जी के दर्शन कर सकते हैं। यह मंदिर मिर्जापूर में गंगा नदी के पास में ही बना हुआ है अबगली जगा है मातारा शक्ति पीठ मिर्जापुर का एक प्रमुख धार्मिक स्थल है यहाँ पर आपको मातारा के दर्शन करने के लिए मिलते हैं मातारा की यहाँ पर बहुत सुन्दर प्रतिमा है यहाँ पर घाट भी बना हुआ है मंदिर प्राचीन है यह मंदिर मिर्जापुर में कंटित रोड में स्थित है आप यहां पर आकर घूम सकते हैं यहां पर भैरफ बाबा की प्रतिमा के दर्शन करने के लिए मिलते हैं अब अगली जगा है मोतिया तालाब मोतिया तालाब या मोती तालाब मिर्जापुर की एक सुन्दर जधा है यहाँ पर आपको एक बड़ा सा तालाब देखने के लिए मिलता है इस तालाब में बहुत सारे कमल के फूल खिले हुए हैं यहाँ पर आकर बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर तालाब के पास में शिवजी का मंदिर देखने के लिए मिलता है